हेलो बच्चों, welcome to our YouTube channel. तो आज के video में हम Practice Set 39 का Lecture 2 करेंगे। इसका Lecture 1 मैंने ऑलरेडी अपलोड कर दिया है, उसमें मैंने क्वेश्चन 1 और 2 सॉल्व करवाया था। अगर आपने वो video नहीं देखा है तो उसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, पहले आप जाके वो video देख लीजिए ताकि आपको Practice Set 39 में Partnership के जो बेसिक कॉन्सेप्ट्स हमने यूज किए हैं वो समझ में आ जाए। आज के video में हम 3, 4 और 5 सॉल्व करेंगे। Standard 7 के सारे Practice Set हमने सॉल्व कर दिए हैं, उसका प्लेलिस्ट आपको डिस्क्रिप्शन में मिलेगा। अगर आपको मैथ्स सीखना है तो प्लेलिस्ट में से आप सारे चैप्टर्स के Practice Set सीख सकते हैं। चलो शुरू करते हैं। Practice Set 39 का थर्ड क्वेश्चन है, Shweta, Piyush and Nachiket together invested 80,000 rupees. मतलब तीनों ने मिलके 80,000 रुपीज डाला और एक बिजनेस स्टार्ट किया selling sheets and towels from Solapur. ये क्या कर रहे हैं उससे हमको ज्यादा फर्क नहीं पड़ता, हमको सिर्फ इतना देखना है कि उन्होंने 80,000 रुपीज साथ में डाल के एक बिजनेस शुरू किया। Shweta share of the capital was 30,000 rupees, मतलब ये 80,000 में से Shweta के 30,000 रुपीज थे एंड Piyush का 12,000 था, मतलब ये 80,000 में 30,000 Shweta के एंड 12,000 Piyush के। तो हमको नचिकेत का नहीं पता है ना, तो नचिकेत का निकाल सकते हैं ना। 80,000 में से 30,000 एंड 12,000 माइनस कर देंगे तो हमको नचिकेत ने कितने पैसे डाले वो भी मिल जाएगा। At the end of the year they had made a profit of 24%, मतलब उन्होंने ये जितना पैसा डाला था 80,000 रुपीज उसके ऊपर 24% का प्रॉफिट बनाया। ठीक है, what was Nachiket's investment? Investment मतलब स्टार्ट में उसने कितना पैसा डाला। 80,000 में से 30,000 और 12,000 माइनस करेंगे तो हमको नचिकेत का investment मिल जाएगा। ये तो पपलू क्वेश्चन है। अगर ये 4 मार्क का क्वेश्चन आता है तो let's say Nachiket के investment का आंसर आपको 1.5 से 2 मार्क्स दे सकता है, तो ये सीधा सब्ट्रैक्शन करके आपको 2 मार्क मिल जाएगा। उसमें दूसरा क्वेश्चन क्या पूछा है, and what was his share of the profit, मतलब ये 24% जो बनाया उसमें से नचिकेत को कितना टोटल पैसा मिलेगा। आ गया समझ में? चलो सबसे पहले हम सॉल्व करते हैं कि नचिकेत का investment कितना था। कैसे निकालेंगे? टोटल investment जो भी था 80,000, उसमें से 30,000 और 12,000 माइनस कर देंगे। चलो जल्दी से करो, इजी है बहुत। ये ऐसे आ जाएगा। नचिकेत का investment क्या होगा, टोटल investment जो भी था 80,000, उसमें से Shweta का एंड Piyush का निकाल देंगे, 30,000 और 12,000 माइनस कर देंगे। तो ये माइनस करके क्या आएगा, 80 माइनस 30 50, 50 माइनस 12 38, तो मुझे मिल जाएगा 38,000। तो ये एक आंसर तो हो गया। ये नचिकेत के investment का क्वेश्चन हमने ऑलरेडी सॉल्व कर लिया, सिंपल था ना। अब हमको क्या पूछा है, अब हमको पूछा है what was his share of the profit. तो उसके लिए पहले हमको प्रॉफिट निकालना पड़ेगा। यहाँ पे देखो प्रॉफिट परसेंटेज में दिया है, प्रॉफिट कितना हुआ है वो नहीं दिया है ना, तो पहले हम प्रॉफिट कैलकुलेट करेंगे। ये 24% किस पे है, 80,000 जो इन्वेस्ट किया उस पे। तो टोटल प्रॉफिट निकालते हैं, ऐसे आ जाएगा total profit will be equal to 24% of 80,000, क्योंकि 80,000 was the money they invested. अब 24% ऑफ 80,000 कैसे निकालेंगे, 24% को मैं लिख सकता हूँ 24 अपॉन 100 ऑफ हो जाएगा मल्टीप्लाई, ये आ जाएगा 80,000। कट करो इसको, जीरो के साथ जीरो कट, जीरो के साथ zero cut, twenty four into eight आ जाएगा वन नाइन्टी टू, ठीक है। फिर ये दो जीरोज आ जाएंगे, आप मल्टीप्लाई करके चेक कर सकते हैं। तो टोटल प्रॉफिट क्या आ गया, रुपीज़ 19,200। बच्चों उन्होंने टोटल प्रॉफिट नहीं पूछा है, उन्होंने पूछा है what was his share of the profit. His मतलब यहाँ पे नचिकेत का नाम है ना, तो नचिकेत का Share निकालना है, ठीक है। ये टोटल प्रॉफिट है 19,200। अब नचिकेत का Share निकालने के लिए हमको प्रपोर्शन निकालना पड़ेगा कि क्या ratio में उन्होंने पैसा इन्वेस्ट किया है। तो हमको पता है कि Shweta ने 30 डाला है, Piyush ने 12,000 डाला है और नचिकेत ने 38,000 डाला है। इस तीनों का ratio निकाल के हमको पता चल जाएगा कि क्या प्रपोर्शन आ रहा है। तो चलो इसका निकालो जल्दी से। ऐसे आ जाएगा Shweta is to Piyush is to Nachiket. Shweta ने कितने पैसे डाले थे? Shweta ने डाले थे 30,000 एंड Piyush ने डाले थे 12,000 एंड नचिकेत ने डाले थे 38,000। 30, 12 एंड 38। तो यहाँ पे लिख दिया 30,000 is to 12,000 is to 38,000, ठीक है। अब इसको अच्छे से देखो, ये सब में देखो लास्ट में तीन तीन जीरो है, तो मैं 1000 से डिवाइड कर सकता हूँ ना। 1000 से डिवाइड करूंगा तो क्या हो जाएगा, ये तीन जीरो नीचे कटेंगे और ऊपर भी तीन जीरो कटेंगे, तो ऊपर 30 बचेगा। वैसे यहाँ पे 1000 से डिवाइड करूंगा तो क्या होगा, तीन जीरो कटेंगे, यहाँ पे भी तीन जीरो कटेंगे, 12 बचेगा। यहाँ पे करूंगा 1000 से डिवाइड तो क्या बचेगा, 38 बचेगा ऊपर, तो मेरे पास बचेगा 30, 12 एंड 38, ठीक है। तो मैंने लिख दिया equal to thirty is to twelve is to thirty eight. अब ये भी देखो 2 में जाते हैं सारे नंबर्स, सब नंबर्स 2 में जाते हैं ना, तो 2 में कट करो, इसको 2 में कट करूंगा, इसको भी 2 में कट करूंगा, इसको भी 2 में कट करूंगा, तो यहाँ मिलेगा टू वन ज़ा टू फिफ्टीन ज़ा, टू वन ज़ा टू सिक्स ज़ा, यहाँ मिलेगा टू वन ज़ा टू नाइनटीन ज़ा, तो मुझे मिलेगा fifteen is to six is to nineteen, ठीक है। तो मैं यहाँ पे नीचे लिख दूंगा is equal to fifteen is to six is to nineteen. तो ये इसका प्रपोर्शन आ जाएगा, क्योंकि ये देखो अभी ये कोई भी टेबल में नहीं जाएंगे, सेम टेबल में जा रहे हैं क्या, नहीं। तो ये अपना प्रपोर्शन हो गया, Shweta is to Piyush is to Nachiket का प्रपोर्शन आया fifteen is to six is to nineteen, ठीक है। दिख रहा है ना, नचिकेत ने सबसे ज्यादा पैसे डाले 38,000, इसलिए उसका 19 आ रहा है। Piyush ने सबसे कम डाले 12,000, इसलिए उसका 6 आ रहा है, ठीक है। अब क्या पूछा था, उसने पूछा है what was his share of the profit, Nachiket को कितना प्रॉफिट हुआ, ठीक है। टोटल प्रॉफिट कितना है देखो 19,200, एंड अभी मुझे सबका प्रपोर्शन भी पता है, तो मैं प्रॉफिट ले सकता हूं एक्स के टर्म्स में। कैसे लूंगा प्रॉफिट, Shweta का प्रॉफिट लेंगे 15x, Piyush का लेंगे 6x and Nachiket का लेंगे 19x। तो इन तीनों को ऐड करके मुझे मिल जाएगा टोटल प्रॉफिट, ठीक है। तो कैसे लिखेंगे जल्दी बताओ, ऐसे लिख देंगे, लेट Shweta's प्रॉफिट भी 15x, Piyush का प्रॉफिट भी 6x and Nachiket का प्रॉफिट भी 19x। देखो 15, 6 एंड 19, यहाँ देखो 15, 6 एंड 19, Shweta का 15, Piyush का 6 एंड Nachiket का 19। ठीक है, ये सबका प्रॉफिट है। ये तीनों को ऐड कर दूंगा तो मुझे टोटल प्रॉफिट मिलेगा, लेकिन टोटल प्रॉफिट तो मुझे ऑलरेडी पता है 19,200, तो मैं क्या लिख सकता हूँ, now total profit is equal to 19,200। Therefore total profit के जगह पे क्या लिख सकता हूं मैं, ये तीनों का सम, क्योंकि तीनों को सम करेंगे तो हमको टोटल प्रॉफिट मिल जाएगा। तो आ जाएगा fifteen x plus six x plus nineteen x is equal to 19,200। ये तीनों को ऐड करके क्या आएगा, six plus nineteen twenty five plus fifteen forty, तो मुझे मिल रहा है forty x is equal to 19,200। अगर मुझे एक्स का वैल्यू चाहिए तो मुझे एक्स को यहाँ पे अकेला करना पड़ेगा, तो 40 को उधर भेजो, 40 यहाँ पे मल्टीप्लाई हो रहा है, इक्वल टू क्रॉस करेगा तो पेनल्टी, मल्टीप्लाई हो रहा है तो वहां जाके क्या होगा, डिवाइड, तो मुझे मिलेगा 19,200 डिवाइड बाय 40। डिवाइड करके क्या आएगा, ये कट करके देखो, 0 0 कट, फिर 4 4 ज़ा 16, फिर 32 4 8 ज़ा एंड 4 0 ज़ा। तो मुझे x का वैल्यू क्या मिल गया, x is equal to 480। ठीक है, अब x मिल गया। मुझे क्या पूछा था उन्होंने, what was his share of the profit. Nachiket का क्या था, Nachiket का प्रॉफिट था 19x, तो मैं क्या लिख सकता हूं, therefore Nachiket's profit is equal to 19x is equal to 19 into 480। इसको जल्दी से रफ में मल्टीप्लाई करके आंसर दो, तो ये आ गया आपको रुपीज 9120। ठीक है, तो दोनों आंसर मिल गए हम लोगों को। Nachiket का investment 38,000 और Nachiket का प्रॉफिट 9120। तो फाइनल आंसर लिख दो, क्या आएगा। ये क्वेश्चन पूछा था, what was Nachiket's investment and what was his share of the profit. तो हम लोग दोनों आंसर लिख देंगे। फाइनल आंसर जल्दी से लिख के बताओ, ये आ जाएगा final answer. Nachiket's investment is 38,000, यहाँ पे हमने निकाला था, and his share of the profit is 9120, जो हमने यहाँ पे निकाला। आ गया समझ में? एक बार ये पूरा सोल्यूशन देख लो अच्छे से, स्क्रीनशॉट ले लो इसका या वीडियो पॉज कर लो। बच्चों अगर आपको ये डिफिकल्ट लग रहा है तो वीडियो फिर से देखो, ये बहुत ईजी है और ये कॉन्सेप्ट्स आपको आगे जाके बहुत काम आने वाले हैं। आप ये ऑप्शन में नहीं छोड़ पाएंगे, इसको ओमिट मत कर देना। टीचर्स ने छोड़ा हुआ है तो भी आपको करना ही है, because 8th standard 9th standard में जाके कुछ ओमिट नहीं होने वाला। ठीक है, करना ही पड़ेगा सब कुछ। चलो आगे बढ़ते हैं। फोर्थ क्वेश्चन दिया है, A and B shared a profit of 24,500 rupees in the proportion three is to seven. Profit दिया हुआ है और प्रोपोर्शन दिया है कि Share कैसे करेंगे, कितना एक एक को आया वो नहीं दिया है, सिर्फ प्रोपोर्शन दिया है। ठीक है, each of them gave 2% of his share of the profit to the soldiers welfare fund. मतलब जो उन्होंने कमाया ना उसमें से उन्होंने 2% सोल्जर्स वेलफेयर फंड के लिए दे दिया। ठीक है, अच्छे लोग हैं and B.
What was the actual amount given to the fund by each of them? मतलब वो पूछ रहा है ये जो 2% आया ना, इन्होंने जो फंड को दिया था उसका एक्चुअल अमाउंट क्या है। आया समझ में? तो दोनों का अलग-अलग निकालना है हमको। बहुत ही सिंपल है, प्रपोर्शन दिया हुआ है, प्रॉफिट निकालेंगे एक एक का, फिर उसका 2% निकालेंगे तो हमको पता चल जाएगा कि ए ने कितना दिया और बी ने कितना दिया। ठीक है, तो बच्चों ये वाला क्वेश्चन हम दो मेथड से करेंगे। ठीक है, पहला मेथड देखते हैं। अब ये जो पहला मेथड है ये हमने ऑलरेडी 3 क्वेश्चन में यूज कर लिया है, तो ये फोर्थ में भी मैं सेम कर रहा हूँ, सेम मेथड से कितना आ रहा है आपको बता रहा हूँ। ठीक है, देखो यहाँ पे प्रपोर्शन थ्री टू सेवन दिया है, तो मैंने क्या ले लिया, ए का 3 बी का 7, ऐसा है ना, तो ए का प्रॉफिट थ्री एक्स ले लिया, बी का प्रॉफिट सेवन एक्स ले लिया, because देखो 3 एंड 7, तो 3 एंड 7। टोटल प्रॉफिट 24,500 दिया हुआ है। टोटल प्रॉफिट तो ये दोनों को ऐड करूंगा तो भी मिलेगा ना, क्योंकि ये प्रॉफिट ही है। तो three x plus seven x किया, 24,500 मिला, एक्स का वैल्यू मैंने यहाँ पे कैलकुलेट कर लिया। आया समझ में? ओके, तो ए का प्रॉफिट क्या होगा, ए का देखो यहाँ पे दिया हुआ है थ्री एक्स, तो three x, three into x आ जाएगा 2450 यहाँ से, फिर मल्टीप्लाई करके आ गया 7350। वैसे ही बी का प्रॉफिट क्या होगा, देखो यहाँ पे बी का प्रॉफिट क्या लिया था हमने, सेवन एक्स, तो यहाँ पे सेवन एक्स, ठीक है, बी का प्रॉफिट, एक्स के जगह पे हम डालेंगे 2450, तो यहाँ पे 2450 डाल दिया, मल्टीप्लाई करके आंसर आ गया 17,150। ए का प्रॉफिट मिल गया एंड बी का प्रॉफिट मिल गया, लेकिन ये नहीं पूछा था, पूछा क्या था, what was the actual amount given to the fund, कौन सा fund, soldiers welfare fund, by each of them. इन्होंने कितना दिया था, 2% of his share of the profit, मतलब उसने जितना कमाया ए ने उसका 2% उसने भी दिया, बी ने जितना कमाया उसका 2% उसने भी दिया। तो हम लोग क्या कैलकुलेट करेंगे, amount given by A will be 2% of उसका प्रॉफिट। ए का प्रॉफिट क्या था, अभी हमने कैलकुलेट किया, देखो ए का प्रॉफिट था 7350, इसलिए 2% ऑफ 7350, ये अमाउंट ए ने दिया किसको, सोल्जर्स वेलफेयर फंड को। तो 2% यहाँ पे कैलकुलेट किया, two upon hundred into seven three five zero, calculate करके मुझे आया 147। वैसे ही बी का क्या आएगा, 2% ऑफ हिज प्रॉफिट, बी का प्रॉफिट क्या है देखो 17150, तो यहाँ पे ले लिया 17150, 2% ऑफ 17150 कैलकुलेट करके मुझे आया 343। तो फाइनल आंसर मैंने क्या लिख दिया, A gave an amount of rupees 147 and B gave an amount of rupees 343 to the soldiers welfare fund. एक बार पूरा सोल्यूशन देख लो अच्छे से। ये सेम मेथड है जो हम इतने टाइम से कर रहे हैं, बचपन से कर रहे हैं ये मेथड तो अब, ठीक है, सिंपल सा है। प्रपोर्शन दिया था, प्रपोर्शन से हमने एक एक को प्रॉफिट कितना हुआ निकालने के लिए एक्स ले लिया, एक्स से हमने एक एक का प्रॉफिट निकाल लिया, फिर बोला था 2% दिया सोल्जर्स वेलफेयर फंड को, तो 2% प्रॉफिट का कैलकुलेट कर लिया और हमने लिख दिया।
ठीक है, स्क्रीनशॉट ले लो इसका या वीडियो पॉज कर लो एक बार, बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है। मैं मेथड टू कराऊंगा अभी आपको। अब मेथड टू से करते हैं सेम क्वेश्चन, ठीक है। ए एंड बी ने कितना प्रॉफिट बनाया, 24,500, क्या प्रोपोर्शन में, थ्री टू सेवन। उन दोनों ने टू परसेंट अपना दे दिया, ठीक है। तो मतलब ये 24,500 का टू परसेंट दोनों मिलके डोनेट कर रहे हैं, तो मैं क्या लिख सकता हूँ, total amount donated to soldiers welfare fund क्या आएगा, उन्होंने टू परसेंट दिया है ना टोटल का, टोटल कितना है अपना प्रॉफिट 24,500, तो ये two percent of 24,500 आ जाएगा। टू परसेंट मतलब two upon hundred into twenty four thousand five hundred. इसको कैलकुलेट करो, zero zero cut, zero zero cut, two into two forty five हो जाएगा रुपीज़ फोर नाइन्टी। तो टोटल रुपीज़ फोर नाइन्टी दिया है, किसने किसने, ए और बी दोनों ने मिला के, क्योंकि टू परसेंट दे रहे हैं ना। अभी हमको क्या फाइंड करना है, दोनों का Share फाइंड करना है। और बच्चों जब मैंने आपको फर्स्ट क्वेश्चन कराया था तब मैंने बोला था कि जो प्रपोर्शन दिया है थ्री टू सेवन, उसका मतलब क्या है कि ए ने थ्री पार्ट्स दिया तो बी ने सेवन पार्ट्स दिया, ठीक है। जो भी investment किया वो investment में अगर ए के थ्री पार्ट्स है Partnership में तो बी के सेवन पार्ट्स है, तो टोटल पार्ट्स कितने हैं, थ्री प्लस सेवन टेन पार्ट्स हो गए ना। तो टोटल पार्ट्स टेन है, उसमें से ए के कितने हैं, ए के हैं थ्री पार्ट्स आउट ऑफ टेन और बी के कितने हैं सेवन पार्ट्स आउट ऑफ टेन। आया समझ में? तो अगर मुझे फाइंड आउट करना है इंडिविजुअली तो मैं ये यूज कर सकता हूँ। कैसे, देखो एक बार हम लोग लिख सकते हैं, now the profit is shared in the proportion three is to seven दिया हुआ ये, देयरफॉर मैं बोल सकता हूं ए Share will be कितना आएगा, देखो थ्री ए का है ना अपना, देखो थ्री पहले ए, सेवन किसका है बी, तो मैं लिखूंगा तो ए का Share आएगा three out of three parts है ना, three parts out of how many parts, total कितने हैं three plus seven ten parts, so three out of ten into into कितना डोनेट किया है उन्होंने, देखो फोर नाइनटी डोनेट किया है, तो प्रॉफिट अगर थ्री टू सेवन में Share हो रहा है तो जो डोनेट किया ना वो भी थ्री टू सेवन में ही Share होगा, तो three upon ten into four ninety, तो क्या आ जाएगा, इसको सॉल्व करो, जीरो जीरो कट, ये सॉल्व करके आएगा 147 रुपीज। ठीक है, अब बी का निकालो, बी का क्या आएगा, and B share will be, बताओ क्या आएगा, बी का 7 है ना, out of how many parts, 7 plus 3 10, तो बी का आएगा 7 अपॉन 10 इंटू 490। ये जो 490 है इसमें दोनों का Share है ना, सॉल्व करो इसको, क्या आ जाएगा, 0 0 कट, ये आएगा सेवन नाइन ज़ा सिक्सटी थ्री, सिक्स सेवन फोर ज़ा twenty eight, three forty three rupees. तो मुझे मिल गया कि ए ने 147 दिया, बी ने 343 दिया। समझ में आया क्या किया? इंस्टेड ऑफ वो थ्री एक्स और सेवन एक्स, हम लोग क्या करते थे, एक एक्स लेते थे, फिर three x plus seven x करके सब कुछ निकालते थे, एक्स का वैल्यू, फिर ए और बी का निकालते थे। इसमें देखो डायरेक्टली हो गया। ये सोल्यूशन का लेंथ देखो कितना छोटा है। इसके पहले वाला मेथड ये था, मेथड 1, थोड़ा लेंदी लग रहा है लेकिन ये भी सिंपल ही है। देखो बच्चों, हो सकता है स्कूल में आपको मेथड 1 ही चले, मेथड 2 आपका एक्सेप्ट नहीं हो, ऐसा हो सकता है। तो आपको अगर मेथड 2 करना है तो आपको टीचर को पूछना पड़ेगा कि हम लोग ये मेथड से कर सकते हैं कि नहीं। ठीक है, ये मेथड 1 है, इसका स्क्रीनशॉट ले लो एक बार या वीडियो पॉज कर लो। यहाँ पे देखो मैंने फाइनल आंसर में सेम लिख लिया कि ए का 147 है एंड बी का 343 है। ठीक है, चलो नेक्स्ट करते हैं। Fifth question, Jaya, Seema, Nikhil and Nilesh put in all together 3,60,000 rupees to form a partnership. मतलब ये चार लोग हैं इसमें, जया, सीमा, निखिल एंड नीलेश, चारों ने मिलकर 3,60,000 रुपए इन्वेस्ट करके एक बिजनेस चालू किया। With their investments being in the proportion three is to four is to seven is to six. डरना मत देख के, चार लोग हैं तो चार प्रोपोर्शन आएंगे ही ना, 3 4 7 6। 3 किसका? जया का, 4 सीमा का, 7 निखिल का एंड 6 नीलेश का। ठीक है, what was Jaya's actual share in the capital? तो ये 3,60,000 रुपीज जो डाला ना, स्टार्ट में जो भी पैसा इन्वेस्ट करते हैं उसको बोलते हैं capital. ठीक है, तो investment बोलते हैं, capital बोलते हैं। इसके पहले के क्वेश्चन में investment लिखा था ना, तो capital में Share क्या है उसका, वो हम लोग कैसे फाइंड आउट करेंगे? ये 3,60,000 में से ही फाइंड करना है। उसके बाद वो बोल रहा है they made a profit of 12%, 12% का प्रॉफिट बनाया 3,60,000 पे। How much profit did Nikhil make? अभी वो जो प्रॉफिट बनाया उसमें से निखिल का कितना Share है, तो ये जो 7 है ना वो निखिल का है ना, देखो, तो 7 यूज करके या 3 4 7 6 यूज करके हम लोग निखिल का Share निकाल देंगे। तो सबसे पहले इसमें क्या करेंगे, हम लोग अज्यूम करेंगे कि हर एक का प्रॉफिट कितना आएगा। कैसे अज्यूम करेंगे? ये प्रोपोर्शन देख के, three is to four is to seven is to six देख के हमको पता है ना कैसे अज्यूम करते हैं। क्या आएगा, ये आ जाएगा, let the investment of Jaya be three x, क्योंकि देखो जया का 3 है, फिर सीमा का फोर एक्स क्योंकि सीमा का 4 है, फिर निखिल का 7 है इसलिए निखिल का सेवन एक्स, एंड नीलेश का 6 है इसलिए नीलेश का सिक्स एक्स। ठीक है, अब उसने पूछा है what was Jaya's actual share in the capital. Total capital कितना है, 3,60,000 रुपीज। तो ये सब लोगों ने जितना पैसा डाला, इतना investment किया ना, capital मतलब investment, ये पूरा जो पैसा डाला ये सबको मिला के ऐड करके 3,60,000 आना चाहिए। तो हम लोग क्या लिख देंगे इसके बाद, Total investment is equal to rupees three lakh sixty thousand, ये दिया हुआ है। लेकिन टोटल investment ये चारों को ऐड करके भी आएगा ना, तो टोटल investment की जगह पे ये इसको ऐड करके लिख दो, क्या आ जाएगा? Therefore three x plus four x plus seven x plus six x, ये वाला देखो three x four x seven x six x add करके आएगा three lakh sixty thousand, three plus four seven plus seven fourteen plus six twenty, तो ये हो गया therefore twenty x is equal to three lakh sixty thousand. फिर x को अकेला छोड़ो, ट्वेंटी यहाँ पे मल्टीप्लाई हो रहा है तो वहाँ जाके डिवाइड हो जाएगा, तो मुझे मिलेगा x is equal to three lakh sixty thousand divide by twenty. ठीक है, अब कट करो, जीरो जीरो कट, टू वन ज़ार, यहाँ पे आ जाएगा टू एटीन ज़ार थर्टी सिक्स, तो एटीन थाउजेंड। तो x का वैल्यू मुझे मिल गया एटीन थाउजेंड। उसने क्या पूछा था? उसने पूछा था investment में जया का Share क्या है, तो मुझे पता है जया का थ्री एक्स है ना, तो हम लोग लिख लेंगे यहाँ पे therefore Jaya's share is equal to 3x which is equal to 3 into 18,000 which is equal to rupees 54,000। तो ये एक आंसर हमको ऑलरेडी मिल गया है कि जया का Share कितना था, 54,000। ठीक है, यहाँ पे देखो Jaya's actual share in capital. अभी उसने बोला they made a profit of 12%, तो हम लोग क्या लिखेंगे कि उसने प्रॉफिट बनाया 12%, कितने के ऊपर, 12% ऑफ 3,60,000। कैसे लिखेंगे, तो ऐसे आ जाएगा। टोटल प्रॉफिट क्या है, 12% ऑफ 3,60,000, तो मैंने लिख दिया 12% ऑफ 3,60,000। 12% मतलब 12 अपॉन 100 इंटू 3,60,000, ये जीरो जीरो कट किया, ये मल्टीप्लाई किया, उसके बाद आंसर आया रुपीज 43,200। तो ये चारों ने मिलकर 43,200 का प्रॉफिट बनाया। उसने किसका प्रॉफिट पूछा है, सबका पूछा है क्या? नहीं, उसने पूछा है how much profit did Nikhil make. तो अब निखिल का प्रॉफिट फाइंड करने के लिए हमको फिर से ये अज्यूम करना पड़ेगा। ठीक है, अब ये investment हम लोग ने एक्स के टर्म्स में लिया था ना, देखो ratio तो सेम आने वाला है, investment प्रॉफिट सबका ratio same three is to four is to seven is to six आएगा। अब investment एक्स के टर्म्स में लिया था तो ऐसा सेम हम लोग प्रॉफिट का भी लिख देते हैं। प्रॉफिट में एक नया लेटर लेते हैं, नया वेरिएबल, वाई लेना है, ए लेना है, बी लेना है, कुछ भी ले सकते हैं। हम लोग एक्स यहाँ पे लिया है तो यहाँ पे वाई ले लेते हैं। Let the profit of Jaya be three Y, Seema be four Y, Nikhil be seven Y and Nilesh be six Y. Same देखो three four seven six, three four seven six, सिर्फ एक्स के जगह पे वाई डाल दिया। क्यों? क्योंकि ये investment के लिए लिखा था, ये प्रॉफिट के लिए लिख रहे हैं। ठीक है, अब ये चारों को ऐड करूंगा तो मुझे क्या मिलेगा, टोटल प्रॉफिट। लेकिन टोटल प्रॉफिट तो मेरे पास ऑलरेडी है यहाँ पे, तो हम लोग इक्वेशन बना के सॉल्व कर सकते हैं ना। क्या आएगा, now total profit is equal to forty three thousand two hundred. ये यहाँ से निकाला हमने, पर टोटल प्रॉफिट इसको ऐड करके आएगा तो ये वाले जगह पे हम लोग ये चारों को ऐड कर देंगे, तो क्या मिलेगा, therefore three y plus four y plus seven y plus six y is equal to forty three thousand two hundred. कितना आया, three plus four seven plus seven fourteen plus six twenty, तो यह आया twenty y is equal to forty three thousand two hundred. Y का वैल्यू क्या आएगा, वाई का वैल्यू आएगा, ये ट्वेंटी को उधर भेजेंगे तो इधर मल्टीप्लाई हो रहा है, इक्वल टू के वो साइड जाएगा, पेनल्टी देके डिवाइड होगा, ठीक है, याद है ना, उल्टा हो जाता है इक्वल टू के वो साइड जाके, तो यहाँ पे आ जाएगा ट्वेंटी। कट करो, जीरो जीरो कट, टू वन ज़ा एंड ये हो जाएगा टू टू ज़ा फोर, टू वन ज़ा सिक्स ज़ा जीरो ज़ा, तो वाई का वैल्यू मुझे क्या मिल गया, टू वन सिक्स जीरो। मुझे वाई का वैल्यू क्यों चाहिए था, क्योंकि मुझे फाइंड आउट करना था कि how much profit did Nikhil make. तो निखिल का कितना है देखो सेवन वाई, तो मैं क्या लिख सकता हूँ यहाँ पे, therefore Nikhil's profit is equal to seven y is equal to seven into two one six zero, इससे मल्टीप्लाई हो जाएगा, seven into two one six zero क्या ये आ जाएगा rupees one five one two zero, ठीक है। तो हमको निखिल का प्रॉफिट भी मिल गया। अभी आप सोच रहे होंगे कि मैंने y अलग से क्यों लिया। बच्चों अगर यहाँ पे x लेते ना फिर से, तो मुझे x equal to two one six zero आता, तो एक जगह लिख दिया x equal to eighteen thousand, same question में लिखा x equal to two one six zero, x का दो वैल्यू थोड़ी ना लिख सकता हूँ सेम क्वेश्चन में, इसलिए मैंने प्रॉफिट के लिए y ले लिया यहाँ पे, ठीक है। तो ये पूरा सोल्यूशन आपको समझ में आया क्या क्या इसमें हम लोगों ने पहले investment के लिए ratio लिया, ratio को ऐड करके हमको मिल गया कि x का वैल्यू क्या है, फिर जया का Share निकाल दिया। फिर प्रॉफिट के लिए सेम ratio लिया, देखो क्योंकि ratio तो सेम रहेगा, ठीक है। तो प्रॉफिट में टोटल प्रॉफिट निकाला, y का वैल्यू आया, फिर निखिल का Share पूछा था वो निकाल दिया। आया समझ में? एक बार इसका स्क्रीनशॉट ले लो या वीडियो पॉज करके देख लो। इसका फाइनल आंसर क्या लिखेंगे? फाइनल आंसर देखो दो क्वेश्चन पूछा है, जया का एक्चुअल Share क्या है and how much profit did Nikhil make. तो जया का एक्चुअल Share हमने यहाँ पे निकाला था फिफ्टी फोर थाउजेंड और निखिल का प्रॉफिट यहाँ पे, तो फाइनल आंसर लिख दो, ये आ जाएगा फाइनल आंसर। पहले पूछा था what was Jaya's actual share, तो हमने लिखा Jaya share in the capital is fifty four thousand यहाँ से। फिर पूछा how much profit did Nikhil make, Nikhil made a profit of rupees fifteen thousand one twenty, यहाँ से लिख दिया। हो गया? एक बार अच्छे से देख लो, आया समझ में? बच्चों फिफ्थ क्वेश्चन का जो मैंने पहला मेथड किया थोड़ा शायद आपको लेंदी लगे, इसलिए मैं एक और मेथड से सिखा रहा हूँ, मेथड टू। क्वेश्चन फोर में भी मैंने कराया था आपको।
तो ये मेथड टू में देखो टोटल investment 3,60,000 ये दिया हुआ है। The investment and profit are in the ratio three is to four is to seven is to six, देखो ये भी दिया हुआ है। क्या पूछा है, what was Jaya's actual share in capital. अब मैंने बताया था ना, इसमें देखो जया पहली है तो जया का थ्री है, सीमा का फोर है, निखिल का सेवन है और नीलेश का सिक्स है। टोटल कितना पार्ट्स है? टोटल पार्ट्स है three plus four seven, seven plus seven fourteen, fourteen plus six twenty. ये सबको ऐड करके ट्वेंटी आ रहा है ना, मतलब टोटल पार्ट्स ट्वेंटी है। टोटल ट्वेंटी पार्ट्स में से जया के कितने पार्ट्स हैं? थ्री। तो मैं बोल सकता हूं Jaya share in investment is equal to three parts out of twenty multiplied by जो भी टोटल investment है। क्या था टोटल investment? Three lakh sixty thousand. Cut करो इसको, जीरो जीरो कट, टू वन जार और यहाँ आ जाएगा एटीन। ठीक है, मल्टीप्लाई करो, क्या आ रहा है आपको मल्टीप्लाई करके आपको मिल जाएगा रुपीज फिफ्टी फोर थाउजेंड। तो जया का Share आपको मिल गया रुपीज फिफ्टी फोर थाउजेंड। Easy है ना? थ्री आउट ऑफ ट्वेंटी क्यों? क्योंकि जया का देखो थ्री है यहाँ पे, आउट ऑफ टोटल ये सबका सम जो भी किया वो टोटल होता है हमेशा, सारे नंबर ऑफ पार्ट्स जो होते हैं वो हमेशा ये सबको मिला के आते हैं। ठीक है, अब नेक्स्ट क्या पूछा है? नेक्स्ट पूछा है they made a profit of twelve percent, how much profit did Nikhil make. अब ये निखिल का देखो सेवन है, ठीक है, सेवन आउट ऑफ टोटल ट्वेंटी। याद रखना है जया सीमा निखिल नीलेश, इसलिए जया सीमा निखिल, निखिल का सेवन। तो पहले तो प्रॉफिट निकालो, प्रॉफिट क्या है? ट्वेल्व परसेंट ऑन थ्री लाख सिक्सटी थाउजेंड, तो वो मैंने निकाल लिया twelve percent of three lakh sixty thousand, twelve upon hundred into three lakh sixty thousand, calculate करके आया फोर्टी थ्री थाउजेंड टू हंड्रेड। अब पूछा है निखिल Share इन प्रॉफिट, तो निखिल के कितने पार्ट्स थे? निखिल के पार्ट्स थे सेवन आउट ऑफ टोटल कितना, three plus four seven plus seven fourteen plus six twenty, ये सबका सम है ट्वेंटी। तो निखिल का प्रॉफिट आ रहा है सेवन अपॉन ट्वेंटी, ये उसके पार्ट्स थे। Out of how much? Out of total profit ना, यहाँ पे देखो प्रॉफिट पूछा है इसलिए टोटल प्रॉफिट में से लेंगे फोर्टी थ्री थाउजेंड टू हंड्रेड। इसको कट करो, जीरो जीरो कट, टू टू ज़ा फोर, टू वन ज़ा टू, टू सिक्स ज़ा टू जीरो ज़ा, ये मल्टीप्लाई करके क्या आता है रुपीज फिफ्टीन थाउजेंड वन ट्वेंटी। आया समझ में बच्चों? देखो यहाँ पे प्रॉफिट था इसलिए यहाँ पे प्रॉफिट से मल्टीप्लाई किया, ठीक है। यहाँ पे देखो investment था इसलिए यहाँ पे investment लिया है थ्री लाख सिक्सटी थाउजेंड। आया समझ में? एक बार पूरा सोल्यूशन देख लो। मैंने आपको सिखाया था जब भी प्रपोर्शन दिया रहेगा, प्रपोर्शन मतलब पार्ट्स, मतलब जो भी investment किया उसमें तीन पार्ट जया के, फोर पार्ट सीमा के, सेवन पार्ट्स निखिल के और छह पार्ट नीलेश के। टोटल पार्ट्स क्या आएगा? सबका सम करो, सबका सम करके आता है ट्वेंटी। इसलिए जब जया का कैलकुलेट कर रहे थे तो जया के तीन पार्ट्स थे ना, इसलिए थ्री पार्ट्स आउट ऑफ ट्वेंटी लिया था। पूछा क्या था? जया Share इन investment, इसलिए यहाँ पे investment से मल्टीप्लाई किया जो थ्री लाख सिक्सटी थाउजेंड। फिर जब निखिल का फाइंड कर रहे थे, ठीक है, तो निखिल का देखो सेवन है, थर्ड है ना निखिल, तो निखिल का 7 है, 7 out of how many parts, total parts तो 20 है, लेकिन निखिल का क्या पूछा है, investment नहीं प्रॉफिट पूछा है, इसलिए यहाँ पे प्रॉफिट यूज करेंगे जो हमने यहाँ पे निकाला हुआ है, देखो टोटल प्रॉफिट। तो ये आ गया फाइनल आंसर। सिंपल है ना सेकंड मेथड। आप टीचर से पूछिए, अगर आपको सेकंड मेथड अलाउ करते हैं तो आप सेकंड मेथड से सॉल्व कर सकते हैं। इसका स्क्रीनशॉट ले लो या वीडियो पॉज कर लो। आ गया समझ में? तो बच्चों इस वीडियो में हमने Practice Set 39 के Question 3, Question 4 और Question 5 किए। इसमें से Question 4 और 5 हमने दो मेथड से किए हैं, ठीक है, दोनों क्वेश्चंस। आप दोनों मेथड अच्छे से समझ लीजिए, टीचर से पूछिए, अगर आपको सेकंड मेथड अलाउ करते हैं तो आप सेकंड मेथड यूज कर सकते हैं, ठीक है। तो इसी के साथ हमारा Practice Set 39 खत्म होता है। आई होप आपको ये Practice Set समझ में आया होगा। और Practice Set 39 के साथ हमारा ये Chapter 9 Direct Proportion and Inverse Proportion भी खत्म होता है। इसके पहले दो Practice Set का वीडियो मैंने ऑलरेडी अपलोड कर दिया है, उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक जरूर करें, इसका लिंक अपने दोस्तों के साथ व्हाट्सएप पर Share करें और अपने स्कूल ग्रुप पे भी डालें, ताकि सबको ये चैप्टर और खास करके ये Practice Set Partnership वाला जो काफी लोगों को डिफिकल्ट लगता है वो समझ में आ जाए। अगर आपने हमारे चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करना ना भूलें, बेल आइकन पर क्लिक करें ताकि जब भी हम कोई नया वीडियो अपलोड करें आपको नोटिफिकेशंस मिलते रहे। कमेंट सेक्शन में हमें ज़रूर बताएं कि आपको ये वीडियो कैसा लगा। Thank you so much for watching this video.